मध्य पर्देश के राजगर थाना शेतर के ग्राम अमोधिया में प्याज की रखवाली करने गई किसानों पर रात्री के समय अग्याद बदमाशों ने हमला कर दिया हमले में पीता एवं पूतर की मोथ हो गई एवं एक अन्य व्यक्ति खायल हुआ है आपको बता दे कि ग्रा हरी राम को बताया गया दोनों जब खेट पर पहुंचे तो चार बाइक पर दो दो व्यक्ति प्याज के कट्टे चुरा कर लेजा रहे थे यह देख बबलू वह हरी राम ने उनका पीछा किया तो दोनों ने एक बदमाश को पकड़ लिया वहीं अन्य बदमाशों ने बंद 12 साल है उसकी मोथ हो गई है वहीं बबलू के पिता दोलत राम सिर्वी वह उन्हें इंदोर ले जाते समय उन्होंने रास्ते में दंदोर दिया घटना में घायल हरी राम सिर्वी ने बताय कि बदमाश बड़ी संख्या में आए थी जैसे ही बदमाशों का पीछा किया वैसे इस घटना को लेकर प्रकरन दर्ज किया है घटना के बाद से पूलिस भी जाच में जुट कई है सरदार पूर से समधाता दर्श्यत पार्टीदार के रिपॉट प्रुट कुराईर राम सुलंकि सब्सक्राइब लगने सोगी है उसे दोलत राम जी हमको पेट में रंग बस लगी है इस पर लंबी रहे हैं उपचार के लिए उंदो रेफर किया गया है हरी राम को पेर में चोट आई है और फेक्टर है उनको उपचार के लिए प्रश्चर आए लिए ड़कर एक्षामधर साथी सब्सक्राइब को एक को सिने में लगी है और उनको पेड में गोली लेगे अंगे लिए बेल इकन को फिक कर हमारी चैनल को लाइख शेर और सब्सक्राइब करें थे ने वाल इंक्रेड़िबल मारिज पैलेस राजगराना और फानेस पंक्रेट अल जोती गार्दन व्लड गार्णा जोती गार्दन अजोती गार्दन अजबगराना और जोती गार्दन अजबगराई बांक्रेट इंटर्प्राइब